नवस्कार दोस्तों स्वागत है आप आप ही के चैनल ग्रीन टेडर में टाइम हो गया है अभी पाँच बच के पंदरा मिनट और एंसिस करेंगे हम कल 21 जुलाई आपका मन्त है यह और दिन रहेगा आपका एक्सपाइरी वाला और मुझे लग रहा है वही है कल तुफानी एक मैं तेजी में था बढ़िया हमने स्टॉक स्टॉक भी बाई करना चालो कर देते बट एकदम से मुझे कुछ दिखा मैंने अपडेट किया कि बहिया पुट बाई कर लो एक से दो गजे के करेब का टाइम होगा और पुट कैरी करके जाओ मार्केट अगले दो दिन में गिर स सकता है ठीक है उस समय 16,550 के आसपास निफ्टी चल रहा था और आया है नीचे की तरह बट अभी और गिरेगा अभी गिरना बाकिए देखे दोस्तों हो कह सकता है कल एक्सपायर ही है ऑक्षन की पोजिशन ऐसी बनी हो सकती है कल भी आपको एक तीजी दिख सकती है बट उस मैं लेक्सिमम बोल रहा हूं अदरवाइस मुझे लग रहा कल या परसों में आ जाएगा मंडे तक स्क्रीन पर आना चाहिए 16,400 से लेके 16,300 ठीक है अब यह पुट वट हुआ क्या है देखिए अग यह ट्रेंड लाइन जब मैंने खीची यहां से तो मुझे एक चीज वो इस लाइन के रिजिस्टेंस पे ही है जो आज की मार्किट की ओपनिंग है तो यहां से मेरे कान खड़े हो गए ते क्यों इसने सीधा का सीधा 562 पर ही ओपन किया या यह नीचे भी तो ओपन करके उपर जाके क्लोज कर सकता था बट जो पैटन बनना था ठीक है यहां प 562 और एक सर्च कर यहां आईलेंड रिवर्सल पैटन ठीक है बहुत बड़ी ओपनिंग होती है फिर एक उपर छोटी सी रेड केंडल बनती है मार्किट में पूरे दिन कारोबार के नाम पर कुछ नहीं होता उपर नीचे एक छोटी सी रेड केंडल बनती है बस रेड केंड 50 में यह है 50 एम में 20 एम में अभी भी भी बहुत नीचे है तो यह सीधा उपर नहीं भाग सकता एक रेड्रेस्मेंट लेगा ही लेगा ठीक है मार्किट का ट्रेंड पॉजिटिव है इसमें कोई दोर आई नहीं ठीक है और यह चैनल के अपर बैंड पे भी चला गया है तो अब यह चैनल के इस हाफ बैंड पे आएगा एक बार 16,400 से 16,300 वहाँ पे हम लोग रिव्यू करेंगे फिलाब हम बन गए हैं पुट प्रेमी ठीक है आग दो पैर से और इन केस कल अगर तेजी हो जाती है धवराने की दोस्तों जरूरत नहीं है 16,500 की पुट मैं खुद परसनली बाई करके बैटा हूँ और परसनल मेंबर जो है उनको भी बाई करवाई है जुलाई मंत की ठीक है जुलाई मंत की इसको एवरेज करना है टेलिग्राम पे रहिएगा मैं आपको बताऊंगा इसको कब एवरेज करना है क्योंकि मार्केट ग गीरेगा जो मैंने टार्गेट बोले उसके आसपास उनको आना चाहिए तो फिलाल ये दोस्तों निफ्टी का ज्यादा इसमें कुछ बताने लायक है नि एक तरफा विव है नीचे की तरफ विव है इनकेस कल कोई तेजी मिलती है तो भी शौट ही करना है ठीक है तो भी ये केंडल जो है यहां पे केंडल बननी चाहिए ऐसे कल ये कल आपको चितर देखने को मिल सकता है ये गैप फिलो सकता है 16,400 से लेके 16,300 ठीक है बाकि देखते है कल कल कोई तेजी भी होती है तो भी ठोक नहीं है फिर फ्राइडे गिरेगा फिर फ्राइडे मंडे दोनों द घिरेगा ठीक है नोट कर लिजे आप अगर कल कोई तेजी होती है अब आते हैं बैंक निफ्ती बैंक निफ्ती तो पूरा आखरी मां कर दिया भाई तो बैंक निफ्ती पे भी आप मान के चलिए 35,400 ये है target ठीक है ये है target आपका sell ही करके चलिए 36,200 का SL लगा के sell करिए ये target आना चाहिए 35,400 और बट 16,200 और इधर 35,200 बैंक निफ्टी और निफ्टी के लिए ये वो level है जिनके बाद beers जाग जाएंगे अगर इनके नीचे closing आती है ठीक है इनके नीचे closing आती है तो आपको put side cut trade ठीक है carry जब तक नहीं करना है ठीक है positionally जब तक इनके नीचे closing नहीं आती है यहां से sure shot है मुझे पूरा विश्वास है कि कल नहीं तो पर सो market गिर जाएगा यह level आ जाएगे जो हमारे target है यह figure आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा इसके बीच में आपको nifty देखने को मिलेगा ही मिलेगा और 35-400 से लेके 35-300 यह आपको bank nifty में देखने को मिलेगा ही मिलेगा within two to three days maximum Monday ठीक है maximum Monday otherwise यह हो सकता है आपको कल या Friday को ही देखने को जाएगे तो छोटा सा भी हो है दोस्तों जादा वीडियो बड़ी बनाने का कोई है नहीं यहाँ पर एक एंडल जो उपर बनी है दोनों formation जो बनी है यह एक नीचे की तरफ गिरावट दिखा रही है ठीक है थैंक यू वेरी मच वीडियो पसंद आई हो और सपोर्ट लाइव मार्केट में अच्छा लगाओ दोस्तों तो प्लीज लाइक का बटन दबाएगा थैंक यू वेरी मच